Welcome students, कैसे हैं सभी? आपका अपने चैनल Quick Science में बहुत बहुत वेलकम है। जैसा कि हम CTET Science Paper-2 की तैयारी कर रहे हैं, जो आपका एग्जाम होने वाला है 15 दिसंबर को, और ये क्लासेस आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। और आज की क्लास में हम अपना टॉपिक नंबर 7 देखने वाले हैं, ELECTRICITY विद्युत। देखिए, जो पीछे की दो क्लास और आई हैं, एक तो लाइट वाला चैप्टर देखा था टॉपिक नंबर 5 में, लाइट रिफ्लेक्शन मिरर, ये सारा। टॉपिक नंबर 6 में हमने मेटल और नॉन मेटल, धातु और अधातु देखा था, और ये टॉपिक नंबर 7 ELECTRICITY विद्युत। ये तीनों चैप्टर इतने इंपॉर्टेंट हैं, इन तीनों चैप्टर से ही मिला के कुल 5 क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल जाएंगे। तो ये तीनों क्लासेस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहनी है, शुरू से एंड तक आपको पूरी क्लासेस देखनी है, इनसे बहुत ज़्यादा हेल्प आपको हो जाएगी। ठीक है, तो ध्यान से इन क्लासेस को देखिएगा। देखिए, अगर आपको Science Paper-2 के लिए NCERT प्रॉपर नोट्स चाहिए, साथ में सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस विद आंसर, चाहे ऑफलाइन हुए हैं चाहे ऑनलाइन हुए हैं, साथ में सारी topic series question wise with answer, सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। पेडागॉजी की की पॉइंट्स और आपको NCERT की इसकी शॉर्ट समरी, वो सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। और आगे भी जो क्लासेज आएंगी इंपॉर्टेंट, उनकी पीडीएफ भी आपको एंड तक मिलती रहेंगी। उसके रिगार्डिंग आपको मेरा व्हाट्सएप नंबर है, उस पर मैसेज करना है 7906761759 और 120 रुपीज़ की पेमेंट करनी है, और वहाँ पर आपको जो नोट्स हैं वो आपको मिल जाएंगे। बाकी क्लासेस आप देखते रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। देखिए, आप चैनल को प्लीज़ लाइक ज़रूर करा करें, मतलब चैनल पे वीडियोज़ को लाइक करा करें, चैनल को सपोर्ट करें, प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करें और आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। ऐसा नहीं है सब्सक्राइब नहीं करें, देखिए आपके लिए मेह-, मेहनत हम कर रहे हैं, उसके लिए टीचर को भी थोड़ा, अ, बूस्टअप चाहिए होता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रा कर, ज़रूर करा करें और चैनल को शेयर भी स-, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग करें। देखिए, ये वो क्वेश्चन है अभी जो आपका रिसेंट जो ऑफलाइन पेपर हुआ था जुलाई वाला, उसमें पूछा गया। देखिए, प्रीवियस ईयर बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रीवियस ईयर के पॉइंट्सों को ही तोड़ मरोड़ के क्वेश्चंस बनते हैं बहुत ज़्यादा, वहाँ से आपको बहुत हेल्प हो जाएगी। कोई डायरेक्ट क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से नहीं आता, लेकिन उन्हीं के ऑप्शन या उन्हीं के क्वेश्चन के कुछ पॉइंट्स उठा के तोड़ मरोड़ के बनते हैं, तो कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट वो आपके लिए हो जाते हैं। वहीं से ऐसा पिछले प्रीवियस ईयर के उठा के ये देखिए मिक्स करके क्वेश्चन बन गया था, असर्शन और रीजन की फॉर्म में, अभिकथन और कारण की फॉर्म में ये क्वेश्चन बना था। बहुत ईजी क्वेश्चन था, NCERT की बुक में इसका पूरा पूरा जिक्र है। ये जो फिलामेंट होता है आपका, इनकैंडेसेंट बल्ब जो होते हैं, इनमें जो तंतु होते हैं वो किसका बना होता है, वो टंगस्टन का बना होता है। ये वाले जो बल्ब होते हैं आजकल यूज़ नहीं होते, जिनमें येलो लाइट आती है, इनमें कौन सी गैस होती है ये भी याद रखेंगे, इनमें आर्गन गैस हो जाती है, ताकि वो जो टंगस्टन है उसकी सेल्फ लाइफ, जो बल्ब की शेल्फ लाइफ है वो बढ़ाने के लिए उसमें आर्गन गैस होती है। ठीक है, तो ये जो टंगस्टन है इसके फीचर क्या होते हैं, यहाँ पर असर्शन जो है, अभिकथन जो है, एक तप्तदीप बल्ब जो होता है वो टंगस्टन का बना होता है, ये बात तो सही है। अब इसके पीछे का रीज़न क्या दिया है, क-, कारण क्या दिया है, तर्क क्या दिया है कि ऐसा क्यों होता है। टंगस्टन हैज़ लो रेजिस्टेंस। देखिए यहाँ पर यही गलत दिया है, प्रीवियस ईयर में काफ़ी क्वेश्चंस बने थे कि जो हम यूज़ करते हैं हीटर वगैरह में, उनके रेजिस्टेंस कैसे होते हैं। देखिए उनके रेजिस्टेंस हाई होते हैं, मतलब उनकी रोकने की क्षमता करंट को ज़्यादा होती है। जब वो ज़्यादा रोकते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, हीट बनने लगती है। वही हम heating effect of electric current पढ़ते हैं, विद्युत का उसमें प्रभाव जो होता है वहाँ हम देखते हैं वो हीट में कन्वर्ट होने लगता है। तो हाई रेजिस्टेंस होता है, करंट को रोकते हैं जिससे हीट प्रोड्यूस होती है और कहीं ना कहीं फिर वो बल्ब जो है वो ग्लो करने लगता है और इनका मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है, ये बात तो सही है। लेकिन ये जो लो रेजिस्टेंट लिखा है कि निम्न प्रतिरोध होता है, ये बात यहाँ पर गलत है। इनका हाई प्रतिरोध होता है और हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है, चाहे आपके हीटर यूज़ करे जाएँ उन सब में भी ऐसी होता है। तो ये क्वेश्चन पहले बने थे तो ये वहीं से क्वेश्चन बन गया। हाई मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, ताकि आसानी से ना पिघले। टंगस्टन का मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई है, जल्दी से पिघलने वालों में से नहीं है। तो यहाँ पर रीजन गलत है, असर्शन सही है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर थ्री यहाँ पर सही था। ए मेरा सत्य है और आर मेरा फॉल्स है। तो ये वो क्वेश्चन हमने अभी देखा जो आपका लेटेस्ट बना था, तो मुझे लगता है ये बताना सबसे ज़रूरी था। उसके बाद हम क्वेश्चन नंबर वन से देखते हैं, जहाँ पर क्वेश्चंस के साथ साथ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो सारी चीज़ें कवर करते चलेंगे और ये क्लास में जो क्वेश्चन अभी तक बने भी नहीं है वो भी और सारे जो इंपॉर्टेंट हैं वो सारी चीज़ें आपकी कवर हो जाएंगी। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास।
पहला क्वेश्चन अगर हम देखें, when electric current is pass through a metallic conductor, कोई मेटेलिक कंडक्टर है जो अपने अंदर से हीट को फ्लो करा देता है, उसके अंदर से जब करंट पास करा जाता है तो amount of heat produce in a conductor depend on. तो जो अमाउंट ऑफ हीट चालक में जो उत्पन्न उष्मा है वो किस पर निर्भर करती है? जब हम चालक में से क्या करते हैं, विद्युत धारा को प्रवाहित करते हैं, तो हमें बताना है कि वो किस पर डिपेंड करेगा, कंडक्टर वो किस पर निर्भर करेगा। तो वो निर्भर करता है मटीरियल पर, लेंथ पर और थिकनेस तीनों पर। तो ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर सही होगा, पदार्थ। किस तरह का मटेरियल आप यूज़ कर रहे हैं, उसमें रेजिस्टेंस कैसा है, उसकी लेंथ कैसी है, उसकी थिकनेस कैसी है, कैसी है, इन सारी चीज़ों पर याद रखना है आपको। हीट जो है वो डिपेंड करती है और वो कैसे डिपेंड करती है वो कॉन्सेप्ट अभी हम यहाँ पर समझेंगे। तो फिलहाल आपको क्या याद रखना है, फोर्थ ऑप्शन यहाँ पर सही है। अब देखिए, सपोज कोई वायर है, वायर में क्या है, करंट जो है फ्लो कर रहा है। आपने देखा होगा कभी-कभी वायर गर्म हो जाता है या पिघल जाता है। तो बेसिकली आपको ये पता चला जब करंट पास होता है किसी वायर में तो कहीं ना कहीं वहाँ पर हीट भी जो है प्रोड्यूस होती है। और हीट कब प्रोड्यूस होती है, जब वहाँ पर रेजिस्टेंस का एक कॉन्सेप्ट आता है। देखिए रेजिस्टेंस क्या होता है, जिसे हम हिंदी में प्रतिरोध बोलते हैं। प्रतिरोध का मतलब क्या होता है, रोकना। तो करंट को रोकने का काम करता है प्रतिरोध, जो हर वायर में आपको देखने को मिलेगा, किसी में ज़्यादा होगा किसी में कम होगा। अब रेजिस्टेंस रोकने का काम ज़्यादा हो रहा है, अब करंट फ्लो कर रहा है और वो रुक रहा है, रुकने से क्या होता है, वहाँ पर क्या होती है, हीट जो है वो प्रोड्यूस होती है, उष्मा जो है वो प्रोड्यूस होती है। तो कहीं ना कहीं हीट डिपेंड कर रही है किस पर, रेजिस्टेंस पर। किस पर डिपेंड कर रही है, रेजिस्टेंस। और ये जो रेजिस्टेंस है ये कहीं ना कहीं मटी, कुछ मटेरियल में रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है, उनकी प्रतिरोधक क्षमता, जैसे कुछ मटेरियल है उनकी प्रतिरोधक क्षमता ज़्यादा होगी, कुछ की कम होगी। तो हम कहीं ना कहीं ये भी कहेंगे जो हीट है वो किस पर डिपेंड करती है, मटेरियल पर डिपेंड करती है। अब देखिए पूरा एक कॉन्सेप्ट अब यहाँ पर समझेंगे, उससे आपको पूरा और अच्छे से समझ में आएगा। रेजिस्टेंस आपको क्लियर हो गया होगा कि प्रतिरोध क्या होता है। When current is flowing the heat produce it depend on किस पर, जब करंट फ्लो कर रहा होता है तो जो उसमें उष्मा प्रोड्यूस होती है वो किन चीज़ों पर निर्भर करती है, वो एक तो आपका करंट पर, जो आपकी धारा होती है, विद्युत धारा होती है, उस पर निर्भर करती है।
एक आपका रेजिस्टेंस पर, जैसे मैंने बताया रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा, रोकने की क्षमता ज़्यादा है तो वहाँ पर हीट ऑटोमेटिक सी ज़्यादा प्रोड्यूस होगी। अब इसका एक और एग्जांपल आप समझ सकते हैं, जो आपने हीटर देखा होगा वो इस तरह से कॉइल की फॉर्म में होते हैं, आपने देखा होगा। वो क्यों होते हैं? ताकि वहाँ पर क्या हो, रेजिस्टेंस बढ़ जाए। उनमें क्या होता है, रेजिस्टेंस प्रतिरोध जो है वो बढ़ जाता है, जिसकी वजह से करंट जो है वो क्या होता है, हीट में कन्वर्ट होता है और वहाँ पर हीट जो है वो ज़्यादा प्रोड्यूस होती है। हीटर में आपने देखा होगा इस तरह से वायर जो होते हैं वो आपके कॉइलदार होते हैं, ताकि वहाँ पर रेजिस्टेंस जो प्रतिरोध है वो बढ़ा दिया जाए और हीट वहाँ पर ज़्यादा प्रोड्यूस हो। ठीक है, तो इन ये डिपेंड करती है किस पर, करंट, रेजिस्टेंस और टाइम पर। और यहाँ से एक फार्मूला निकल कर आता है जो आपको याद रखना होगा कि हीट जो है वो किस पर निर्भर करती है। उसका एक फार्मूला होता है V square T upon R. ये एक फार्मूला आपको याद रखना है किसके लिए, हीट के लिए। अब यहाँ पर we square की जगह आपने देखा होगा इसको चेंज करके फार्मूला ये आ गया। कैसे आया आप देखिए, ओम्स लॉ आप पढ़ते हैं, नोट्स में आप देखेंगे तो ओम्स लॉ मैंने अच्छे से दे रखा है। यहाँ पर जो वी क्या है, ये वोल्टेज है। ये जो वोल्टेज होता है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, करंट के। और इस प्र-, प्रोपोर्शनल को जब हम हटाते हैं तो उसकी जगह एक नियतांक, एक कांस्टेंट आ जाता है जो आपका रेजिस्टेंस होता है। तो वहाँ से ओम्स लॉ से कॉन्सेप्ट निकल कर आता है V is equal to I R. ठीक है, अब यहाँ वोल्टेज की वैल्यू क्या है, I R है। तो यहाँ पर इस वोल्टेज की जगह जो ये फॉर्मूला था आपका H is equal to V square T upon R, इसमें वोल्टेज की जगह आपने देखा मैंने एक फॉर्मूला निकाला था ओम लॉ से V is equal to I R. तो इस वोल्टेज की जगह मैं क्या रखूंगी, I R रख दूंगी। तो I R का square upon T upon R हो जाएगा। अब यहाँ पर इसको खोलेंगे फॉर्मूले को, तो ये आई स्क्वायर, आई क्या है यहाँ पर करंट, आर स्क्वायर अलग हो जाएगा टी अपॉन आर. अब इस आर से ये आर का स्क्वायर कट गया, तो एक फॉर्मूला और निकल कर आ गया हीट का, कि हीट क्या हो जा होती है आपकी आई स्क्वायर आर टी। तो यहाँ पर यही फॉर्मूला लिखा भी है, या तो V square T by R हो जाएगा या हीट का एक फॉर्मूला होता है आई स्क्वायर आर टी। तो इससे अब हमें ये पता चला कि जो हीट है वो किस पर डिपेंड कर रही है, करंट के स्क्वायर पर। करंट ज़्यादा होगा, सीधी सी बात है, तो हीट भी वहाँ बहुत ज़्यादा होगी। और किस पर निर्भर, निर्भर कर रही है, रेजिस्टेंस पर। जितना प्रतिरोध होगा, जितना ज़्यादा प्रतिरोध होगा उतनी ही ज़्यादा हीट जो है वो प्रोड्यूस होगी और टाइम पर वो निर्भर कर रही है। ये सारे पॉइंट्स आपको बहुत अच्छे से र-, याद रखने होंगे। अब देखिए, ये तो मुझे पता चल गया कि हीट जो है वो किस पर डिपेंड कर रही है, करंट पर, रेजिस्टेंस पर और टाइम पर। अब देखिए, ये जो हीट है रेजिस्टेंस पर डिपेंड करिए, मैंने पूरा अच्छे से समझा दिया। और ये जो रेजिस्टेंस होता है, याद रखेंगे, ये जो रेजिस्टेंस होता है वो फर्दर किस पर डिपेंड करता है, rho L upon area, length और एरिया पर डिपेंड करता है। ये जो रेजिस्टेंस है ये आर नहीं है, ये रो का फॉर्मूला, रो, रो का देखिए यहाँ पर लिखा भी है, रो इस तरह से बनता है, ये रहा, या rho L upon area, rho L upon area, ये है आपका रेजिस्टेंस जो फर्दर डिपेंड करता है। ये लेंथ पर डिपेंड करता है, जितनी ज़्यादा लेंथ होगी, याद रखेंगे उतना ही ज़्यादा रेजिस्टेंस होगा। सीधी सी बात है, देखिए वायर बहुत बड़ा है तो रेजिस्टेंस उसमें हर जगह है। अब जब वायर बहुत बड़ा है तो रेजिस्टेंस उसमें सब जगह होगा, तो वो ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा, ठीक है। तो रेजिस्टेंस लेंथ अगर वायर की ज़्यादा है तो रेजिस्टेंस वहाँ ज़्यादा होगा। अब देखिए वायर इतना सा है तो उसमें इतना इतना यहाँ यहाँ जगह प्रतिरोधक प्रतिरोधक होंगे, पार्टिकल जो उसको रोक रहे हैं। अब वायर बहुत बड़ा है तो वो पार्टिकल भी तो ज़्यादा हो गए, तो कहीं ना कहीं जब लेंथ अगर बढ़ती है तो रेजिस्टेंस भी बढ़ जाता है। और रेजिस्टेंस आपको पता है डायरेक्ट डिपेंड करती है, हीट जो है वो रेजिस्टेंस पर भी डिपेंड कर रही है, ऊपर के फॉर्मूले से हमने देखा। तो अगर लेंथ ज़्यादा है तो रेजिस्टेंस ज़्यादा है, और रेजिस्टेंस ज़्यादा है तो हीट भी ज़्यादा है। इसलिए हमने कहा कि ये जो हीट है वो किस पर डिपेंड करती है, लंबाई पर भी डिपेंड करती है, ये थिकनेस पर भी डिपेंड करती है और एरिया पर भी। अब देखिए एरिया कैसे, एरिया जितना ज़्यादा होता है रेजिस्टेंस उतना कम हो जाता है। अब देखिए वायर इतना सा है, करंट को निकलने में दिक्कत हो रही है, अब दिक्कत हो रही है इसका मतलब कहीं ना कहीं वो रुक रहा है करंट, और करंट रुक रहा है तो कहीं ना कहीं हीट जो है वो वहाँ पर ज़्यादा होगी। लेकिन अगर मैंने एरिया बढ़ा दिया, एरिया बढ़ाने से करंट आसानी से निकल पा रहा है, निकल पा रहा है इसका मतलब उसको रोक नहीं पा रहा, रोक नहीं पा रहा तो हीट वहाँ पर कहीं ना कहीं कम हो गई, मतलब रेजिस्टेंस वहाँ कम हो गया। रेजिस्टेंस क्या होता है, रोकना। अब एरिया बढ़ गया तो रेजिस्टेंस नहीं, इसलिए आसानी से करंट जो है वहाँ पर निकल पा रहा है। तो याद रखेंगे रेजिस्टेंस जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है एरिया के। एरिया जितना ज़्यादा होगा वायर में रेजिस्टेंस उतना ही कम हो जाता है। तो एरिया कम होगा तो रेजिस्टेंस कम होगा, और रेजिस्टेंस कम होगी तो आपको याद रखना है हीट भी कम होगी, क्योंकि हमने पहले ही पढ़ लिया है कि जो हीट है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आई स्क्वायर आर टी के। तो आर अगर कम है तो हीट भी कम होगी। तो यहाँ पर एरिया कम होने की, एरिया ज़्यादा होने की वजह से रेजिस्टेंस प्रतिरोध कम हो गया, और अगर प्रतिरोध कम हुआ है तो उष्मा जो हीट है वो भी कम हो जाएगी। तो एरिया पर कैसे डिपेंड करती है, लेंथ पर कैसे डिपेंड करती है, मटेरियल पर कैसे डिपेंड करती है, ये मैंने आपको बता दिया। थिकनेस पर देखिए वायर जितना मोटा होगा थिक होगा। अब जैसे कपड़े होते हैं, आपने देखो हल्के कपड़ों से हवा आसानी से पास हो जाती है, लेकिन भारी कपड़ों में जो है हवा आसानी से पास नहीं होती। सेम ऐसी अगर वायर थिक है तो वहाँ पर करंट को पास होने में दिक्कत होगी, पास होने में दिक्कत होगी तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा, रेजिस्टेंस प्रतिरोध बढ़ेगा तो उष्मा बढ़ेगी। तो थिकनेस की वजह से भी जो है हीट जो है, जो है वो ज़्यादा प्रोड्यूस होती है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो हीट है, उष्मा है, वो मटीरियल, लेंथ और थिकनेस सब पर डिपेंड करती है। सब अच्छे से समझा दिया, फॉर्मूला याद रखना है। हीट का एक फॉर्मूला होता है V square T upon R, और इसी से मैंने आपको बताया कैसे एक फॉर्मूला निकल कर आया आई स्क्वायर आर टी। तो ये हीट के फॉर्मूले होते हैं। और यहाँ से मैंने आपको रेजिस्टेंस जो प्रतिरोध का कॉन्सेप्ट है वो समझाया कि जो रेजिस्टेंस है वो किस पर डिपेंड करता है, रो, रो एक कांस्टेंट है, लेंथ अपॉन एरिया पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, लेंथ अपॉन एरिया पर प्रोपोर्शनल हटा तो यहाँ पर रो आ गया। लेंथ जितनी ज़्यादा होगी रेजिस्टेंस उतना ज़्यादा होगा, लेकिन एरिया जितना ज़्यादा होगा रेजिस्टेंस जो प्रतिरोध है वो उतना ही कम होगा। उसके अलावा मैंने ओम्स का कॉन्सेप्ट भी यहाँ पर समझा दिया, V is directly proportional to R, ये हमारा ओम्स लॉ कहता है। वोल्टेज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, करंट के। तो ये सारे पॉइंट्स हैं, मुझे लगता है अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन इसी से रिलेट करता हुआ एग्जाम में कैसा बना। अब अगर कोई भी क्वेश्चन बनता है तो आप इजीली उसको क्या कर लेंगे, कर लेंगे।
What would be the effect on the electric resistance of wire if the length and the area of cross section are both doubled? यदि किसी तार की लंबाई और उसका अनुप्रस्थ परिच्छेद दुगना कर दिया जाए तो उसका विद्युत प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ता है, ये हमको बताना है। रेजिस्टेंस का फॉर्मूला मैंने आपको बताया अभी, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, लेंथ और एरिया के, और R is equal to rho upon length upon area. ठीक है, सिंपल सी बात है, लेंथ बढ़ेगी तो रेजिस्टेंस बढ़ेगा, एरिया बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस घटेगा। अब इसने क्वेश्चन में ये कहा कि जो लेंथ है, जो लंबाई है और जो एरिया है, दोनों को ही क्या कर दिया जाए, दुगना कर दिया जाए। मतलब अगर मैं इसको ऐसे लिख रही हूँ, resistance is equal to rho L upon area, length को भी दुगना कर दिया जाए और एरिया को भी दुगना कर दिया जाए, तो दो से दो तो कट जाएगा ना, फिर भी तो फिर भी वही चीज़ रहेगी। तो इस केस में रेजिस्टेंस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, तो जो प्रतिरोध है उस पर कोई परिवर्तन नहीं होगा, वो अपरिवर्तित रहेगा। Resistance will remain unchange. Option number four मेरा यहाँ पर सही हो जाएगा। समझ में आया क्यों होगा, क्योंकि इंटू टू इंटू टू दोनों तरफ करा, इंटू टू और टू तो कट गया, तो फिर से वही क्या हुआ, रेजिस्टेंस में कोई फर्क वहां पर नहीं आया जब दोनों को ही क्या कर दिया गया, दुगना कर दिया गया। अब एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है जो अभी तक नहीं बना है और NCERT में दे रखा है, how much more heat is produce if the current is double. यदि धारा दो गुनी कर दी जाए तो उष्मा पर क्या प्रभाव पड़ेगा। अभी मैंने हीट का एक फॉर्मूला बताया था आपको, आई स्क्वायर आर टी। ठीक है, अब यहाँ पर करंट को, यहाँ पर फिलहाल के लिए आर टी को अगर हटा दिया जाए तो heat is equal to I square. कह रहा है कि अगर करंट को दुगना कर दिया जाए, करंट क्या है, आई है, आई को मैंने दो गुना कर दिया मतलब दो का स्क्वायर कितना हो गया, चार, तो हीट मेरी यहाँ पर कितनी हो गई, चार गुनी हो गई। तो इस तरह से क्वेश्चन भी बन सकते हैं। यदि धारा दो गुनी कर दी जाती है तो उष्मा क्या होगा, वो फोर टाइम हो गई ओरिजिनल अमाउंट के, चार गुनी वहां पर वो हो जाएगी। तो हीट का फॉर्मूला, रेजिस्टेंस का फॉर्मूला, कैसे वोल्टेज करंट पर निर्भर करता है, ओम्स लॉ का पूरा कॉन्सेप्ट मैंने आपको समझा दिया है और मुझे लगता है अच्छे से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के साथ। Which one of the following is not a conductor of electricity. बहुत बार ये क्वेश्चन बने हैं, कौन से लिक्विड कंडक्टर होते हैं ELECTRICITY के, कौन से लिक्विड नहीं होते हैं, NCERT में दे रखा है और नोट्स में मैंने अच्छे से दिया है। अब देखिए विनेगर जो एसिडिक होंगे वो वहाँ पर हमेशा आयन रिलीज करते हैं, H plus ion release करेंगे और उनमें ELECTRICITY जो है वो प्रोड्यूस होती है। और वो अभी हम देख रहे थे क्या, हीटिंग इफेक्ट ऑफ करंट के, कैसे करंट में हीट भी उत्पन्न होती है, सेम ऐसे ही केमिकल इफेक्ट ऑफ करंट होता है जहाँ पर केमिकल रिएक्शन होती है। और इसी से हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग का कॉन्सेप्ट आता है, जिसमें क्या होता है किसी पदार्थ के ऊपर दूसरे पदार्थ की क्या होती है, परत चढ़ा दी जाती है। तो यहाँ पर जो विनेगर है, लाइम जूस है, सॉल्ट वाटर है, ये सारे के सारे क्या हैं आपके कंडक्टर हैं ELECTRICITY के। जो डिस्टिल्ड वाटर होता है, जो आश्रित जल होता है या आसुत जल होता है, उसमें कोई भी मिनरल्स और सॉल्ट वगैरह नहीं होते, जिसकी वजह से उसमें आयन रिलीज नहीं होते और वो आपका क्या होता है, बैड कंडक्टर ऑफ ELECTRICITY होता है। कोई भी चीज़ प्योर इंसुलेटर नहीं है, हम हमेशा ये बोलते हैं या तो वो गुड कंडक्टर है या वो बैड कंडक्टर है। ठीक है, ये बात भी आप याद रखेंगे।
इंसुलेटर नहीं बोल रहे, मतलब कुछ स्थिति में डिस्टिल्ड वाटर में भी अगर कुछ डाल दिया जाए तो उसमें भी ELECTRICITY कंडक्ट कराई जा सकती है। तो इसलिए हम हमेशा क्या बोलते हैं, या तो वो एक अच्छा चालक होता है या अच्छा चालक नहीं होता, या तो वो गुड कंडक्टर होता है या वो बैड कंडक्टर होता है, प्योर इंसुलेटर हम उसको नहीं बोलते। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही होगा। सेम ऐसा ही क्वेश्चन और बना, which of the following solution does not conduct ELECTRICITY। फिर से बताना है किसमें ELECTRICITY कंडक्ट, विद्युत धारा जो है वो प्रवाहित नहीं होगी। लेमन जूस, जितने भी एसिडिक होंगे उनमें आयन रिलीज होंगे। कास्टिक सोडा हो गया, कास्टिक सोडा क्या होता है आप बताइए, बहुत बार समझाया पीछे भी वीडियो में। N A O H, sodium hydroxide. आपसे पूछ लेगा देखिए घुमा के कि सोडियम हाइड्रोक्साइड में ELECTRICITY प्रोड्यूस होगी या नहीं, तो आपको याद रखना होगा ELECTRICITY प्रोड्यूस होगी। Common salt N A C L, sodium chloride, इसमें भी क्या होता है आपकी ELECTRICITY कंडक्ट हो जाती है। जो शुगर का सॉल्यूशन है ये, क्योंकि आपको पता है शुगर न्यूट्रल होती है तो इसमें से आयन रिलीज नहीं होंगे। शुगर का सॉल्यूशन, हनी का सॉल्यूशन, ठीक है, आपका कैरोसिन हो गया, चाहे आपका डिस्टिल्ड वाटर हो गया, ये सब क्या होते हैं पुअर कंडक्टर ऑफ ELECTRICITY होते हैं, इनमें ELECTRICITY कंडक्ट नहीं होती। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है इसमें सही हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर मैंने आपके लिए पूरा तरह से लिख दिया है, the liquid that conduct ELECTRICITY in the liquid state and break up chemically is called electrolyte. देखिए इलेक्ट्रोलाइट यहाँ पर पता चलेगा अब हमें क्या होता है। बेसिकली ये केमिकल प्रॉपर्टी है आपकी ELECTRICITY के माध्यम से कैसे केमिकली हम चीज़ों को वो करते हैं। एक लिक्विड है जिसमें ELECTRICITY कंडक्ट होती है, अगर किसी लिक्विड स्टेट में वो है तो breakup chemically, chemical, chemically reaction के थ्रू अगर वो ब्रेक हो रहा है तो उसे ही हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं। ये पॉइंट आपको याद रखना होगा, कभी पूछ लिया जाए स्टेटमेंट में तो। अब देखिए गुड कंडक्टर ऑफ ELECTRICITY कौन कौन से लिक्विड हैं जो गुड कंडक्टर हैं, आप याद रखेंगे, दिमाग में सबको रट लीजिएगा। Lemon juice, vinegar, tap water. Tap water जो नॉर्मल पानी होता है उसमें आपने देखा होगा बहुत सारे मिनरल्स और सॉल्ट होते हैं, जबकि जो डिस्टिल्ड वाटर होता है उसमें मिनरल सॉल्ट नहीं होते, इसलिए वो बैड कंडक्टर होता है। सल्फ्यूरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड हो गया आपका, ठीक है, कॉपर सल्फेट हो गया, इंपॉर्टेंट है बेस में। अभी देखिए सॉल्यूशन एन ए ओ एच, पीछे अभी क्वेश्चन भी बना था, एन ए ओ एच मतलब caustic soda, potassium iodide, salt N A C L, sodium chloride भी क्वेश्चन पीछे में था। तो ये सारे के सारे आपके क्या हैं, आपके गुड कंडक्टर ऑफ ELECTRICITY हैं, आप याद रख लीजिएगा सबको एक एक को। सल्फ्यूरिक एसिड हो गया, कॉपर सल्फेट हो गया, NCERT में दे रखे हैं ये, सोडियम हाइड्रोक्साइड हो गया, पोटाशियम आयोडाइड हो गया, चाहे आपका सॉल्ट हो गया सोडियम क्लोराइड, ये सारे के सारे गुड कंडक्टर होंगे। Milk is also a good conductor of ELECTRICITY. कभी कभी आपसे पूछ लेगा क्या मिल्क गुड कंडक्टर है, हाँ, तो मिल्क भी आपका ELECTRICITY का, विद्युत का अच्छा चालक होता है। It contain water and lactic acid and other salt, क्योंकि इसमें लैक्टिक एसिड है, वाटर और बहुत सारे सॉल्ट हैं, जिसकी वजह से ये गुड कंडक्टर ऑफ ELECTRICITY होता है लिक्विड फॉर्म में।
Poor conductor of electricity कौन कौन से लिक्विड होते हैं? डिस्टिल्ड वाटर हो गया, आसुत जल हो गया, शुगर का सॉल्यूशन हो गया, हनी हो गया, वेजिटेबल ऑयल हो गया, कैरोसिन हो गया, कोकोनट ऑयल हो गया और अल्कोहल। बहुत से बच्चे कंफ्यूज हो सकते हैं अल्कोहल को लेकर कि क्या अल्कोहल भी पुअर कंडक्टर में आती है, तो आपको याद रखना होगा, क्वेश्चन बन सकता है चार ऑप्शन में देखिए, तो ये सारे पुअर कंडक्टर आप दिमाग में सेट कर लीजिएगा। Distilled water, sugar solution, honey, vegetable oil, kerosene, coconut oil और अल्कोहल, सारे के सारे क्या होते हैं, पुअर कंडक्टर ऑफ ELECTRICITY होते हैं। अब इन्हीं से रिलेट करते हुए देखिए किस तरह से और क्वेश्चन भी एग्जाम में बने हैं। असर्शन और कारण वाले क्वेश्चन बने हैं, अभिकथन और कारण वाले question. Sugar solution is a good conductor of electricity, अभी आपने देखा था नहीं, वो तो बैड कंडक्टर होता है। तो असर्शन जो अभिकथन है वो पूरी तरह से यहाँ गलत है और तीन ऑप्शन में अभिकथन सही बोल रखा है, सिर्फ फोर्थ ऑप्शन ऐसा है जिसमें ए को फॉल्स बताया है और यही हमारा आंसर हो जाएगा। Sugar does not dissolve into ion in water, जब भी आयन रिलीज होंगे, एच प्लस आयन रिलीज होगा, जब भी आयन रिलीज होंगे तो वहाँ पर गुड कंडक्टर की बात होगी। आयन अगर रिलीज ही नहीं हो रहे हैं, it means वो सॉल्यूशन कैसा है, बैड कंडक्टर है, क्योंकि वहाँ पर कोई केमिकल रिएक्शन नहीं हो रही, ठीक है। तो sugar does not dissociate into ion in water, तो सीधी सी बात है चीनी जल में अपने आयनों में विघटित नहीं होती है, इस वजह से ही वो क्या होती है, विद्युत की पुअर चालक होती है, जबकि यहाँ पर बोला है वो सुचालक होती है। तो कारण तो सही है लेकिन अभी कथन क्या है मेरा यहाँ पर गलत है। और देखिए इस तरह का एक क्वेश्चन और बना आपके एग्जाम में, Salt solution is a good conductor of electricity, बिल्कुल, तो सॉल्ट का सॉल्यूशन होता है क्योंकि उसमें तो बहुत सारे आपका सॉल्ट है तो सीधी सी बात सॉल्ट तो वैसे ही ब्रेक होता है केमिकली, तो वो गुड कंडक्टर होता है आपका ELECTRICITY का। लवणीय विलयन जो है विद्युत का एक उत्तम चालक होता है, बिल्कुल सही बात है। सॉल्ट जो क्या करता है वो क्या करता है, डिसोशिएट करता है अपने into ion when dissolve in water, बिल्कुल जो लवण जल होता है में घोलने पर आयनों में विघटित होता है। लवण जल में घोलने पर क्या होता है, आयन जो है वो उसमें से विघटित होते हैं, वो डिसोशिएट होते हैं। तो रीज़न भी सही है, असर्शन भी सही है और दोनों सही एक्सप्लेनेशन भी कर रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर वन यहाँ पर सही होगा। दोनों ही बात सही है और इसी में क्योंकि आयन यहाँ पर रिलीज हो रहे हैं इसी वजह से ये गुड कंडक्टर भी है, तो रीज़न भी उसको सेटिस्फाई कर रहा है असर्शन को, तो ऑप्शन नंबर वन जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर होगा। अब देखिए हमने हीटिंग इफेक्ट देखा, अभी हमने केमिकल वाले इफेक्ट भी देखे, उसी से रिलेट करते हुए देखे सॉल्ट कैसे डिजोल्व कर रहा है आयन में, उस वजह से क्या होता है वो गुड कंडक्टर है। सेम ऐसे ही आपका मैग्नेटिक इफेक्ट भी जो है वो हमें देखने को मिलता है करंट का। नोट्स में आप देखेंगे तो सब आपको वहाँ पर मिलेगा। And electric current can produce, electric current जो होता है, एक विद्युत धारा जो होती है वो क्या उत्पन्न कर सकती है, वो केमिकल इफेक्ट भी प्रोड्यूस करती है, हीटिंग भी अभी हमने पीछे देखा, और साथ में वो मैग्नेटिक इफेक्ट भी जो है उसमें चुंबकीय प्रभाव भी देखने को मिलता है। विद्युत का आपका एक एग्जाम्पल दे रखा है कि लोहे की कील पर कॉपर का वायर लपेटते हैं और उसमें क्या करते हैं, एक जो निडल है वो एक माचिस के अंदर रख देते हैं, उसके ऊपर लपेट दिया वायर और उसे पूरा एक सर्किट बना के करंट का जब फ्लो कराते हैं तो वायर के अंदर जो ये माचिस की तिली थी उसके ऊपर जो वायर लिपटा हुआ था कॉपर का और उसके अंदर जो निडल रखी थी जब मैग्नेट को हम पास लेकर आए तो वो क्या सॉरी मैग्नेट को पास लेकर नहीं आए, जब जैसे ही करंट हमने फ्लो कराया तो जो क्या कहते हैं निडल जो है, जो माचिस के अंदर निडल रखी थी वो हिलने लगती है। तो कहीं ना कहीं वहाँ पर हमें मैग्नेटिक इफेक्ट जो करंट का है वो भी देखने को मिलता है। अब देखिए उसी से रिलेट करता हुआ यहाँ पे क्वेश्चन बन गया, Which of the following device does not involve the principle of magnetic effect of electric current in its working? निम्न में से कौन सी युक्ति अपने कार्य में विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव के सिद्धांत का प्रयोग नहीं करती है? मोटर जो है याद रखेंगे electric current, magnetic electric current पर निर्भर करती है, जनरेटर भी इस पर निर्भर करता है, इलेक्ट्रिक बैल जो होती है वो भी उस पर निर्भर करती है। पूरा NCERT में दे रखा है कैसे हैमर जो है उसमें बचता है, ठीक है, वो पीछे हो जाता है। लेकिन जो इलेक्ट्रिक हीटर है, जो विद्युत हीटर है, वो हीटिंग इफेक्ट पर काम करता है, ना कि मैग्नेटिक पर। तो ऑप्शन नंबर सी जो है वो मेरा यहाँ पर सही हो जाएगा। तो इस तरह से आपने देखा कि किस तरह से मैग्नेटिक इफेक्ट होता है, केमिकल इफेक्ट होता है और कैसे हीटिंग इफेक्ट होता है। आपको नोट्स चाहिए, नोट्स मिलेंगे, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तेईस चौबीस भी मिलेंगे, TOPIC SERIES भी मिलेंगी, सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। एक सौ बीस रुपये ये मेरी U P I I D है, या आप इसके रिगार्डिंग मेरे को मेरे व्हाट्सएप नंबर पर भी मैसेज कर सकते हैं। नोट्स आपको पूरे प्रॉपर जो है अच्छे से मिल जाएंगे और साथ में सारे क्वेश्चंस भी। Which of the following is not an application of chemical effect of electric current? निम्न में से कौन सा विद्युत धारा के रासायनिक प्रभावों, प्रभावों का अनुप्रयोग नहीं करता? इलेक्ट्रोलाइसिस अभी मैंने पीछे समझाया था, इलेक्ट्रोप्लेटिंग हो गया, गैल्वेनाइजेशन हो गया, ये सारे के सारे क्या होते हैं, chemical effect of electric current पर निर्भर करते हैं और अभी मैं समझा भी दूंगी। लेकिन जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म है इसमें खुद ही दिख गया विद्युत चुंबकत्व, तो ये किस पर डिपेंड करता है, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट पर, ना कि इलेक्ट्रिक केमिकल इफेक्ट पर। तो ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो यहाँ से बाहर हो जाएगा। अब देखिए केमिकल इफेक्ट की बात करूं, इसी का यूज कर कर हम क्या करते हैं, क्वेश्चन के थ्रू ही मैं आपको समझाऊंगी। Which of the following metal is used in electroplating to make object appear shining? NCERT में क्वेश्चन है ये। इलेक्ट्रोप्लेटिंग विच, जब इलेक्ट्रोप्लेटिंग क्या है, पूरा एक प्रोसेस है, किसी धातु को, किसी मेटल को शाइनिंग बनाने के लिए हम उस पर क्या करते हैं, किसी दूसरे पदार्थ की जो है परत उस पर चढ़ाते हैं। जैसे आपने देखा होगा साइकिल में घंटी वगैरह होती है, वो बहुत शाइन करती हैं, तो उसमें क्या होता है, लोहे के ऊपर क्या करते हैं, क्रोमियम की परत चढ़ा देती हैं। और ये क्रोमियम की जब किसी पदार्थ पर दूसरे पदार्थ की जो है परत जो है वो चढ़ाई जाती है, वो हो गई आपकी क्या है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग का मेथड वहाँ पर यूज होता है। और केमिकल इफेक्ट होता है, बेसिकली होता क्या है, एक जिस पर जैसे आयरन है, सपोज आयरन पर मुझे क्या करना है, क्रोमियम का जो है परत चढ़ानी है, तो हम क्या करेंगे, ऐसा सॉल्यूशन डालेंगे जिसमें क्रोमियम होगा। जब वो रिएक्शन होगी, केमी जब इलेक्ट्रिक करंट हम पास करेंगे तो वहाँ पर केमिकल रिएक्शन शुरू होगी, और केमिकल रिएक्शन से क्या होगा, ये जो भी आइटम, जिस जो भी ऑब्जेक्ट हमें इलेक्ट्रोप्लेट करना है, मतलब जिसके ऊपर हमें परत चढ़ानी है, वो हमेशा निगेटिव टर्मिनल से जुड़ता है, मतलब वो कैथोड होता है। आपका क्या होता है, कैथोड होता है। तो वहाँ पर क्या होता है, याद रखेंगे वो निगेटिव टर्मिनल होता है, और जो क्रोमियम वहाँ पर ब्रेक होगा वो आकर क्या हो जाता है, इस कैथोड पर ये जो इलेक्ट्रोप्लेट होना है आपका आयरन, उस पर आकर क्या हो जाता है, वो चिपक जाता है। इस तरह से पूरा ये इलेक्ट्रोप्लेटिंग का कॉन्सेप्ट होता है। तो शाइनर बनाने के लिए बेसिकली हम किसी मेटल को शाइनर बनाने के लिए हम उस पर क्या, किसका यूज़ करते हैं, हम उस पर क्रोमियम का जो है वो यूज़ करते हैं, इससे वो ज़्यादा शाइनी जो है वो दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए और किस तरह से बना है। When electric current is pass through a conducting solution there is change of colour of the solution, this indicate. जब हमने इलेक्ट्रिक करंट पास करा किसी कंडक्टिंग सॉल्यूशन में तो वहाँ पर कलर की अदला बदली हो गई, ठीक है। जब आप देखेंगे नोट्स में तो वहाँ पर अच्छे से मैंने पूरा एग्जाम्पल में रखा भी है कि कलर बदल गए, आयरन का कलर उस पर चढ़ गया, उससे क्या हो गया, उसका कलर चेंज हो गया। तो वहाँ पर क्या हुआ, वहाँ पर केमिकल इफेक्ट जो है वो करंट का हमें देखने को मिला और उसी की वजह से ऐसा हुआ। ये क्वेश्चन अभी तक बना नहीं है, ये बन सकता है, इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे कि जब इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं और वहाँ पर कलर में चेंजेस हमें देखने को मिल रहे हैं सॉल्यूशन में, तो बेसिकली वहाँ पर क्या हुआ, वहाँ पर केमिकल इफेक्ट ऑफ करंट जो है वो काम कर रहा था, जिसकी वजह से वहाँ पर रिएक्शन हुई और रिएक्शन होने के बाद क्या है, कलर वहाँ पर डिफरेंट हो गए। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो हमारा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर पूरा मैंने आपको इस तरह से लिख भी दिया है, इससे बहुत ज़्यादा आपको हेल्प हो जाएगी। जिस ऑब्जेक्ट को, जैसे मैंने अभी समझाया था, एक ऑब्जेक्ट है जिस पर मुझे परत चढ़ानी है किसी की, तो जिस ऑब्जेक्ट को हमें इलेक्ट्रोप्लेट करना है वो हमेशा क्या होता है, निगेटिव इलेक्ट्रोड होता है, जिसे हम कैथोड बोलते हैं। उससे क्या होता है, जो फ्री आयन होते हैं वो आकर उस पर चिपक जाते हैं। इलेक्ट्रोप्लेट होने वाली वस्तु को ऋणात्मक इलेक्ट्रोड या कैथोड के रूप में लिया जाता है, ताकि जो मुक्त आयन है उस पर आकर क्या हो जाए, जमा हो जाए, वो आकर उस पर चिपक जाए। इस तरह से NCERT में दे भी रखा है, इससे रिलेट करते हुए ऐसे करके क्वेश्चन कुछ ना कुछ बन भी सकता है, इसलिए मैंने इसको पूरा ऐड कर दिया है आपके लिए। Paheli want to deposit silver on an iron spoon. अब एक आयरन लोहे की चम्मच है जिस पर पहेली क्या करना चाहती है, सिल्वर जो है वो चिपकाना चाहती है। तो पहले तो आपसे यही पूछ लेगा किस प्रोसेस के थ्रू ऐसा होगा, केमिकल इफेक्ट ऑफ करंट से होगा, इलेक्ट्रोप्लेटिंग मेथड हम वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। इस तरह से भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। अब उसने क्या करा, क्योंकि उसे आयरन के ऊपर सिल्वर चढ़ाना है तो उसने कैसा सॉल्यूशन लिया, किसका सॉल्यूशन लिया, सिल्वर नाइट्रेट, नाइट्रेट का, ए जी एन ओ थ्री का एक सॉल्यूशन लिया बीकर में, और उसने एक सर्किट जो है वहाँ पर डेवलप किया फॉर इलेक्ट्रोप्लेटिंग। उसे क्या करनी है, वहाँ पर विद्युत लेपन करना है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग करनी है। Which terminal of the battery should the spoon be connected to. मैंने बताया था जिसको हमें इलेक्ट्रोप्लेट करना है, जिस पर हमें परत चढ़ानी है, वो हमेशा क्या होता है, वो आपका निगेटिव टर्मिनल होता है, कैथोड होता है, तो उसको हम निगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी जो है उससे कनेक्ट होंगे। उससे क्या होगा, जो फ्री आयन है वो उस पर आकर चिपक जाएंगे, किसके, सिल्वर के, क्योंकि सिल्वर नाइट्रेट का जो सॉल्यूशन है, जब केमिकल इफेक्ट वहां पर होगा करंट का, केमिकल रिएक्शन होगी तो वो ब्रेक डाउन हो जाएगा और जो सिल्वर के आयन है वो नेगेटिव जो है टर्मिनल कैथोड जो है उस पर आकर चिपक जाएंगे। तो spoon should be connected to the negative terminal of the battery, the the other electrode should be made of silver so that the silver ion जो है वो डिपॉजिट हो जाएंगे किस पर, आयरन की स्पून पर। ठीक है, तो इस तरह से पूरा ये आपका पूरा प्रोसेस मैंने आपको समझा दिया इलेक्ट्रोप्लेटिंग का किस तरह से होता है, आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ये किस पर डिपेंड करता है, केमिकल इफेक्ट पर डिपेंड करता है, किसी पदार्थ पर किसी दूसरे पदार्थ की परत जो है वो चढ़ा दी जाती है। अब देखिए और क्वेश्चन देखते हैं जो आपके बने हैं मैग्नेटिक इफेक्ट पर। असर्शन और रीजन वाला क्वेश्चन बना है। When an electric current pass through a wire it behave like a magnet. बिल्कुल जब हम करंट को पास कराते हैं, उसके एग्जांपल भी मैंने बताया आपको, ठीक है, निडल वाला एग्जांपल बत-, बताया है कि एक माचिस पर कॉपर का वायर लपेट दिया और माचिस के अंदर एक निडल रख दी और उसमें पूरा एक करंट बैटरी लगा दी और अपना क्या कर दिया, सेल लगा दिया, सॉरी जो भी आपको लगाना है, और पूरा करंट वहाँ पर फ्लो कराया। तो जो निडल के निडल थी माचिस के अंदर वो हिलने लगी। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जो इलेक्ट्रिक करंट है वो किसकी तरह बिहेव कर रहा है, मैग्नेट की तरह, चुंबक की तरह बिहेव कर रहा है। तो ये बात तो सही है। इसका मतलब ये है कि जो वायर होते हैं वो मैग्नेटिक मटेरियल के बने होते हैं, नहीं, जो करंट है वही मैग्नेट की तरह बिहेव करने लगता है, ना कि वायर जो है आपके मैग्नेट के बने होते हैं। तो इस वजह से हम ये कहेंगे असर्शन तो सही है, लेकिन यहाँ पर रीज़न जो है वो सही नहीं है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स, फ्यूज से रिलेट करता हुआ क्वेश्चन है। और फ्यूज से रिलेट करते हुए क्वेश्चन बहुत सारे बने हैं एग्जाम में। आपने देखा होगा घर में जो पूरा सर्किट होता है उसमें आपके फ्यूज़ वगैरह लगाए जाते हैं ताकि जब करंट ज़्यादा अमाउंट में फ्लो करे तो वायर फ्यूज़ के अंदर जो वायर है वो टूट जाए और सर्किट जो है वो आपका ब्रेक हो जाए। तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि जो फ्यूज़ वायर है वो किसका बना होता है, वो अलाय होता है किसका, टिन और लेड का। एस एन और पी बी इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। टिन और लेड का जो है मिक्सचर होता है आपका क्या, फ्यूज़ वायर जो है वो बना होता है टिन और लेड का। अब यहाँ पर स्टेटमेंट की फॉर्म में क्वेश्चन पूछा है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर कौन सा कथन सत्य नहीं है। Fuse are inserted in electric circuit of all building, बिल्कुल फ्यूज लगाए जाते हैं ताकि अगर करंट ज़्यादा हो तो फ्यूज ब्रेक हो जाए और सर्किट टूट जाए। There is a maximum limit on the current which can be safely through through the electric current. बिल्कुल एक मैक्सिमम लिमिट है, उससे ज़्यादा अगर करंट आप पास करेंगे तो सीधी सी बात है शॉर्ट सर्किट होने के चांसेस होते हैं। तो करंट की एक मैक्सिमम लिमिट होती है जिससे वो फ्लो करता है। There is a minimum limit of current, देखिए करंट की कोई मिनिमम लिमिट नहीं होती है सर्किट में, which can be safely flow in the electric circuit. तो यही स्टेटमेंट यहाँ पर सही नहीं है। विद्युत पर सुरक्षित रूप से प्रवाहित होने वाली धारा की न्यूनतम सीमा होती है, नहीं, उसकी एक मैक्सिमम लिमिट होती है, न्यूनतम सीमा नहीं होती। तो थर्ड ऑप्शन ही यहाँ पर गलत हो जाएगा। If a proper fuse is inserted in a circuit it will blow off if current exceed the safe limit. यदि एक सर्किट में उचित फ्यूज वहाँ पर लगाया गया है तो सुरक्षित सीमा से अधिक होने पर वो क्या हो जाता है, वो उड़ जाता है, वो फ्यूज हो जाता है। ये सारे पॉइंट सही हैं, सी पॉइंट ही यहाँ पर गलत है। तो फ्यूज का कॉन्सेप्ट अब हम समझेंगे। फ्यूज को मैंने आपको बताया कि वो किसका, किस अलॉय का मिलकर बना होता है, टिन और लेड का वो बना होता है। अब फ्यूज क्या होता है, देखिए फ्यूज में एक वायर ही होता है बेसिकली।
जिसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, आपको याद रखना होगा, निम्न गलनांक होता है। मेल्टिंग पॉइंट उसका लो होता है, मतलब इजीली वो पिघल जाएगा और टूट जाएगा। और उसकी जो रेजिस्टिविटी होती है, वो रोकने की क्षमता जो होती है वो उच्च होती है, तभी तो वो ज़्यादा से ज़्यादा पहले खुद कोशिश करेगा। अगर करंट ज़्यादा अमाउंट में आ रहा है तो वो उसको रोकने की कोशिश करेगा ताकि सर्किट ब्रेक, मतलब शॉर्ट सर्किट ना हो, तो वो उसको रोकेगा। लेकिन जब नहीं रोक पाएगा तो सीधी सी बात है, वो जो फ्यूज़ है उसमें जो वायर है वो टूट जाएगा। वो टूटेगा कब? जब उसका मेल्टिंग पॉइंट, जो उसका गलनांक है वो कम होगा। मेल्टिंग पॉइंट कम होगा तो इजीली मेल्ट हो जाएगा और वो टूट जाएगा। तो फ्यूज़ का ये वाला क्वेश्चन बहुत बार, तीन से चार पाँच बार क्वेश्चन, एक क्वेश्चन इस फॉर्म में बना था, एक क्वेश्चन ये बना था और एक क्वेश्चन ये बना था, और एक आध और बना है वो मैंने ऐड नहीं करे हैं, एक पीछे दिखा दिया। तो फ्यूज़ के क्वेश्चन बन सकते हैं। फ्यूज़ किस किस का मिक्सचर होती है, किस एलॉय का मिक्सचर होती है, टिन और लेड का मिक्सचर होती है, ये भी मैंने आपको बता दिया। तो अब आपसे देखिए यहाँ पर पूछ रहा है which of the following material is best suited to make a fuse wire. निम्न में से कौन सा फ्यूज़ बनाने के लिए सबसे अच्छा पदार्थ होगा मटेरियल इन सब में से। एक मटेरियल एक्स है, वाई है, जेड है और डब्ल्यू है। तो देखिए वो मटेरियल सबसे अच्छा होगा जिसका मेल्टिंग पॉइंट लो होगा और जिसकी रेजिस्टिविटी हाई होगी, उस मटेरियल का हम यूज़ करेंगे फ्यूज़ को बनाने में। तो यहाँ पर जो जेड ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर थ्री जो है वो मेरा यहाँ पर सही हो जाएगा। सेम इस तरह का क्वेश्चन और बना इस फॉर्म में, मटेरियल ए बी सी दे रखे थे, इनका मेल्टिंग पॉइंट और इनका रेजिस्टेंस दे रखा था। देखिए कैसे घुमा के दिया। तो जिसका रेजिस्टेंस, जिसका मेल्टिंग पॉइंट सबसे कम होगा, देखिए ना इसका कम है ना इसका कम है, इसका मेल्टिंग पॉइंट ही कम है, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा मटेरियल बी। हम मटेरियल बी का यूज़ करेंगे किसको बनाने में, फ्यूज वायर को बनाने में। मेल्टिंग पॉइंट तो कम होगा और रेजिस्टेंस देखिए यहाँ पर सबसे ज़्यादा हो गया। तो सिंपल सी बात है, अगर आपको फ्यूज़ बनाना है, अब देखिए इस तरह से थ्योरी में भी क्वेश्चन बना था एक बार इसका कि फ्यूज़ वायर अगर हम बना रहे हैं तो उसकी क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए मटीरियल की, वो थिन वायर होना चाहिए, पतला तार होना चाहिए, उसकी रेजिस्टिविटी रोकने की क्षमता हाई होनी चाहिए और उसका मेल्टिंग पॉइंट जो है, गलनांक जो है वो कम होना चाहिए। ये सारे फीचर होते हैं फ्यूज़ वायर का मटेरियल जो है बनाने में। तो ठीक है, आपको अच्छे से अब ये क्या है सब समझ में आ गया होगा। अब इसी को रिलेट करते हुए ऐसे ही हीटर वाले कॉन्सेप्ट से भी क्वेश्चन बनते हैं। Which of the following material is best suited to make a coil heating element of electric heater? अब आपने देखा हो जो इलेक्ट्रिक हीटर होते हैं उसमें हम कौन सा वायर यूज़ करते हैं, उसमें हम नाइक्रोम यूज़ करते हैं। क्या यूज़ करते हैं? नाइक्रोम जो है वो यूज़ करते हैं और उसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, हाई होता है। मतलब जब रेजिस्टेंस करंट उसमें जा रहा है, उसमें रेजिस्टेंस की वजह, क्योंकि हमने उसकी क्या कर दी, क्वाइलिंग कर दी। इस तरह से क्वाइलिंग करने से क्या होता है, रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। रेजिस्टेंस बढ़ता है तो करंट रुक रहा है, हीट वहाँ पर प्रोड्यूस हो रही है। अब हीट बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होती है तो मेल्टिंग पॉइंट वायर का कैसा होना चाहिए, वो हाई होना चाहिए, मतलब इजीली वो पिघलना नहीं चाहिए। तो ऐसा मटेरियल यूज हम करेंगे जिसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा, हाई होगा, और रेजिस्टिविटी भी वहाँ क्या होनी चाहिए, हाई ही होनी चाहिए, तभी तो हीट प्रोड्यूस होती है। मैंने आपको पीछे सबसे पहले क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट समझाया था। तो हम किस पदार्थ का यूज़ करेंगे, हम जेड पदार्थ का जो है वो यूज़ करेंगे। अब देखिए इसी को रिलेट करते हुए क्वेश्चन और बना है, which property of the filament in a bulb make it glow. Bulb में तंतु का कौन सा गण गुण जो है उसे प्रदीप्त करता है। देखिए वायर, वायर क्यों नहीं जलता, वायर क्यों नहीं ग्लो, ग्लो करता, बल्ब के अंदर बल्ब ही क्यों ग्लो करता है, क्यों? क्योंकि बल्ब के अंदर जो वायर लगा होता है उसमें प्रतिरोधक क्षमता जो होती है हाई रेजिस्टेंस होती है, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा करंट को रोकता है। अब जब करंट को ज़्यादा से ज़्यादा वो रोकता है तो वहाँ पर हीटिंग इफेक्ट आता है। हीटिंग इफेक्ट आने की वजह से वहाँ जो उसमें फिलामेंट होता है टंगस्टन का, वो क्या होता है, वो वहाँ पर हीट ज़्यादा प्रोड्यूस करता है और वो बल्ब जो है वो ग्लो कर जाता है। और मेल्टिंग पॉइंट भी उसका हाई होना चाहिए ताकि वो कितना भी अगर उसमें करंट जा रहा है और वो रोक रहा है भले उसको, तो वो टूटे ना। मेल्टिंग पॉइंट क्या होना चाहिए, हाई होना चाहिए। तो यहाँ पर इस तरह से भी क्वेश्चन बना था, तो उस केस में ऑप्शन नंबर वन सही हो गया था कि जो बल्ब है ग्लो करेगा, प्रदीप्त करेगा, उसके लिए उसका जो तंतु है, फिलामेंट है, उसमें जो रेजिस्टेंस है रोकने की जो उच्च प्रतिरोध का होना चाहिए और उसका जो गलनांक है, मेल्टिंग पॉइंट है, वो भी हाई होना चाहिए। सेम ऐसे हीटिंग एलिमेंट में पूछा गया, नाइक्रोम का यूज़ करा जाता है, अगर कभी आपसे पूछ भी ले तो याद रखेंगे क्या होता है, नाइक्रोम होता है मटीरियल और उसमें हाई मेल्टिंग पॉइंट होता है और उसका रेजिस्टेंस भी क्या होता है, हाई होता है। इस तरह से भी क्वेश्चन आपका बन सकता है। अब देखिए एक क्वेश्चन ये बना, a fuse wire repeatedly get burn, ये क्वेश्चन अभी तक बना नहीं है और ये NCERT का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगे बन सकता है। A fuse wire repeatedly get burn when used in a good heater. It is advised to use a fuse wire of. अच्छे हीटर में उपयोग करने पर फ्यूज का तार जो है वो बार-बार जल जाता है, तो फ्यूज तार का उपयोग कर, किस तरह के फ्यूज तार का उपयोग करने की सलाह दी जाएगी। अब देखिए आपको पता है रेजिस्टेंस किस पर डिपेंड करती है, लेंथ अपॉन एरिया पर। अगर मैं एरिया मतलब उसकी रेडियस अगर मैं यहाँ पर बढ़ा दूँ तो वहाँ पर क्या होगा, करंट इजीली उसमें से फ्लो हो जाएगा, रेजिस्टेंस कहीं ना कहीं वहाँ पर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और जब रेजिस्टेंस कम हो जाएगा तो वो इतना ज़्यादा हीटअप नहीं करेगा और कहीं ना कहीं वो जो तार है वो नहीं टूटेगा। तो फ्यूज़ वायर जो है वो बर्न हो जा रहा है, बार बार जल जा रहा है जब हम हीटर में उसको लगा रहे हैं, तो हमें किस तरह का फ्यूज़ वायर वहाँ पर यूज़ करना चाहिए जिसकी रेडियस जो है वहाँ पर ज़्यादा हो। त्रिज्या ज़्यादा होने से रेजिस्टेंस वहाँ पर कम हो जाएगा और आपको पता है रेजिस्टेंस अगर कम होता है, सबसे पहले क्वेश्चन में बताया था, तो हीट ऑटोमेटिक वहाँ पर कम हो जाती है और हीट कम हो जाएगी तो जो फ्यूज़ वायर है वो जलेगा नहीं। तो ऑप्शन नंबर डी जो है यहाँ पर सही हो जाएगा, रेडियस वहाँ पर ज़्यादा कर देनी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, जो दूसरे कॉन्सेप्ट पर है आपका क्वेश्चन, पैरेलल और सीरीज वाले कॉन्सेप्ट से आपके क्वेश्चन बनते हैं और यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये वाला भी अभी तक बना नहीं है, बन जाएगा। Two device are connected between two point से ए और बी इन पैरेलल। दो उपकरण समांतर में दो बिंदु मान लीजिए ए और बी के, ए और बी में जुड़े हुए हैं, दोनों बिंदुओं के बीच वो भौतिक मात्रा बतानी है जो समान रहेगी। अब जैसे पॉइंट ए है और इसमें एक इस तरह से सपोज एक मटेरियल एक डिवाइस जुड़ा है और पैरेलल में जुड़ा है ना, तो सपोज एक डिवाइस ऐसे जुड़ा है और यहाँ पर ये बी आ गया, तो ए और बी पॉइंट के बीच में दो डिवाइस जो है वो पैरेलल में जुड़े हैं। पैरेलल में इस तरह से जुड़े होते हैं, ऊपर नीचे पैरेलल में जुड़े हैं। तो अब हमसे पूछ रहा है कौन सी फिजिकल क्वांटिटी है जो समान रहेगी। नोट्स में आपने देखा होगा लास्ट में मैंने जब ELECTRICITY खत्म होता है तो पूरी एक टेबल आपको दी है। जब पैरेलल में कनेक्ट होते हैं तो वहाँ पर क्या भौतिक राशि जो है वो समान रहती है, वो वोल्टेज जो है वो वहाँ पर समान रहता है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर होगा।
सिंपल, कैसे भी क्वेश्चन बन जाए, ये पॉइंट्स अगर याद हैं तो आपको याद रहेगा। पैरेलल में, समांतर में वोल्टेज सेम रहता है लेकिन करंट चेंज हो जाता है, वो जुड़ जाता है I one plus I two plus I three, जितना भी करंट होगा वो सब जुड़ जाएगा, याद रहेगा। वोल्टेज सेम रहेगा, करंट जो है वहाँ पर चेंजेस होता है, वो सब मिला के जुड़ जाता है, जो, अ, इक्विवेलेंट, अ, करंट वहाँ पर निकल कर आता है। सीरीज कॉम्बिनेशन में, सीरीज कॉम्बिनेशन मतलब ऐसे इस तरह से, ये देखिए ये सीरीज कॉम्बिनेशन है एक ही लाइन में, तो सीरीज कॉम्बिनेशन में उल्टा होता है, इसमें करंट जो है वो सेम रहता है। अभी जैसे ये क्वेश्चन बन जाए, पहली बात तो ये क्वेश्चन भी नहीं बना है तो ये क्वेश्चन ही बन सकता है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है। और फिर इसको घुमा के अगर पैरेलल की जगह सीरीज दे दे तो सीरीज के केस में याद रखेंगे वहां पर आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर वन। उस केस में करंट सेम रहता है, वोल्टेज जो है वो सारे जुड़ जाते हैं V one V two V three, क्योंकि वो अलग अलग होते हैं तो इक्विवेलेंट वोल्टेज निकालना होता है तो सारे वोल्टेज जुड़ जाती हैं, तो करंट जो है वहाँ पर सेम रहता है सीरीज में और वोल्टेज वहाँ पर चेंज करता है। तो ये सारे पॉइंट जो हैं आपको अच्छे से याद रखने होंगे और ये क्वेश्चन भी मैंने आपको समझा दिया। उसके अलावा जो प्रतिरोध होता है, जो रेजिस्टेंस होता है सीरीज कनेक्शन में, वो इस तरह से होता है। अगर आपको दे दिया जाए कि सीरीज कनेक्शन है और उसमें तीन रजिस्टर जो हैं वो लगे हुए हैं, एक दो ओम का है, एक एक ओम का है और एक तीन ओम का है, तो बताइए इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस, इक्विवेलेंट प्रतिरोध क्या होगा। उस केस में सीरीज कनेक्शन में तीनों रेजिस्टेंस, जो रजिस्टर तीनों उसमें लगे हैं वो तीनों क्या हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं और उससे इक्विवेलेंट रजिस्टर जो है, रेजिस्टेंस जो है वो आपका निकल कर आ जाएगा दो ओम प्लस एक ओम प्लस तीन ओम, मतलब छः ओम। जो टोटल रेजिस्टेंस हो जाएगा वो सिक्स ओम हो जाएगा। ये किसकी बात हो रही है, सीरीज की। सीरीज में जो है रेजिस्टेंस इस तरह से होता है और कनेक्शन पैरेलल में, अगर पैरेलल में पूछ लिया जाए रेजिस्टेंस तो उस केस में फॉर्मूला इस तरीके से होता है। दोनों का यूज करते हुए क्वेश्चन 2024 में भी बना है। एक क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगी जिससे और आपको क्लियर हो जाएगा। तो सारी चीज़ें आपको अच्छे से क्लियर हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in which of the following simple, uh, series circuit, कैसा सर्किट, uh, सर्किट है, series circuit, will the bulb glow brighter assuming that the cell और बल्ब जो है दोनों आइडेंटिकल हैं ईच केस में। यह मान लिया जाए कि प्रत्येक केस में जो सेल है और बल्ब है वो दोनों एक समान है, तो कौन सी सरल श्रेणीक्रम परिपथ में बल्ब, बल्ब जो है वो सबसे ज़्यादा जलेगा। आपको पता है current is directly proportional to voltage Ohm's के लॉ के हिसाब से, तो हम ऐसा इन चारों में से क्या बेस्ट लेंगे जिसमें बल्ब सबसे ज़्यादा जलेगा। तो बल्ब दो, एक बल्ब हो एक सेल हो नहीं। अब देखिए एक बल्ब लगा दें और दो सेल लगा दें, या दो बल्ब लगा दें एक सेल लगा दें। अब देखिए वोल्टेज यहाँ पर कम हो जाएगा एक सेल लगाने से, तो वोल्टेज करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, करंट कम होगा तो बल्ब ग्लो कम करेंगे, तो थर्ड ऑप्शन भी नहीं होगा। दो बल्ब दो सेल नहीं, सबसे बेस्ट होगा एक बल्ब लगा दिया जाए, है ना। एक तो क्या कर दिया गया आपका बल्ब लगा दिया गया, दो उसमें सेल लगा दिए गए। सेल लगाने से क्या हुआ, उसमें वोल्टेज बढ़ गया, वोल्टेज बढ़ गया तो करंट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वो बढ़ गया, करंट बढ़ गया तो वो तेजी से जाएगा, तो कहीं ना कहीं बल्ब जो है वो ज़्यादा वहाँ पर ग्लो करेगा। तो उस केस में हमें क्या लगाना होगा, बल्ब को अगर ज़्यादा ग्लो कराना है तो हम क्या करेंगे, एक बल्ब का प्रयोग कर लेंगे और दो सेल उसमें लगा देंगे। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो मेरा यहाँ पर सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन आपका एग्जाम में बना भी था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, eleventh question, what is the relationship between the resistance और करंट। ये जो प्रतिरोध और धारा होती है उसके बीच में क्या संबंध होता है, ये क्वेश्चन अभी तक बना नहीं है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, बन सकता है। ओम्स लॉ के कॉन्सेप्ट पर ये क्वेश्चन पूछा गया, नोट्स में आपको दे भी रखा है। Voltage is directly proportional to current, ये ओम्स लॉ कहता है। अब जब प्रोपोर्शनल हटाते हैं तो उसकी जगह क्या आ जाता है, एक नियतांक आ जाता है जिसे हम रेजिस्टेंस बोलते हैं, ठीक है, जो कि कांस्टेंट होता है। तो V is equal to I R. अब ये हमसे रिलेशन पूछ रहा है, किसके बीच में संबंध पूछ रहा है, जो प्रतिरोध होता है और जो धारा होती है। तो यहाँ पर अगर हम करंट और रेजिस्टेंस के बीच में रिलेशन दिखाना है तो आप सीधा देखेंगे ये आर नीचे चला जाएगा, ठीक है, और ये आई की वैल्यू निकल कर आ जाएगी। अगर मैं वोल्टेज को अभी कांस्टेंट मान लूँ तो करंट क्या हो जाएगा, current is equal to one upon resistance, मतलब रेजिस्टेंस के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर रेजिस्टेंस ज़्यादा होगा तो करंट कम होगा, है ना, करंट ज़्यादा होगा तो रेजिस्टेंस कम होगा, ये ओम्स का लॉ कहता है। तो यहाँ पर रेजिस्टेंस और करंट के बीच में क्या होता है, इन्वर्सली, जो विपरीत रूप से जो है वो संबंध होता है एक दूसरे के बीच में। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो मेरा यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। पूरा ओम्स लॉ पे बेस करते हुए क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेल्थ क्वेश्चन, और ऐसा ही रिलेट करता हुआ एक क्वेश्चन 2024 में बना था। इस बार मैंने एक नया क्वेश्चन ऐड करा है, कभी इस तरह का क्वेश्चन बन जाए तो आप इजीली कर जाएं। देखिए मैक्सिमम रेजिस्टेंस, देखिए अब आप यहाँ पर देखेंगे, पीछे मैंने आपको एक क्वेश्चन कराया था, ये देखिए जब भी अपॉन में आप जोड़ रहे हैं, सीधी सी बात है, तो वहां पर रेजिस्टेंस क्या होगा, कम होगा। तो जो ये, ये किस में होता है, ये पैरेलल में होता है और ये आपका सीरीज में होता है, डायरेक्ट रेजिस्टेंस जुड़ जाते हैं। तो सीधी सी बात है, जब भी मैक्सिमम रेजिस्टेंस आपसे पूछा जाएगा कि हाईएस्ट प्रतिरोध किस में होगा, पैरेलल कॉम्बिनेशन में या सीरीज कॉम्बिनेशन में, तो आप सीधा सा आंसर देंगे सीरीज कॉम्बिनेशन में। सीरीज कॉम्बिनेशन में रेजिस्टेंस डायरेक्ट जुड़ जाते हैं। जैसे दो, दो ओम है, ठीक है, दो ओम का रेजिस्टेंस है, ठीक है, और एक एक ओम है, तो इनको डायरेक्ट जोड़ेंगे तो तीन ओम का रेजिस्टेंस निकल कर आ गया। लेकिन अभी मैं इनका वन अपॉइंट टू कर दूं और वन अपॉइंट वन रहने दूं तो यहाँ पर कम वैल्यू हो गई ना, वन अपॉइंट टू मतलब zero point five, zero point five plus one कितना हो गया आपका, है ना, तो जीरो पॉइंट फाइव समझ रहे हैं, तो वन पॉइंट फाइव हो गया। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो जो रेजिस्टेंस होता है वो मैक्सिमम किस केस में हो सकता है, वो सीरीज के केस में ही मैक्सिमम हमेशा हो सकता है जो आपका रेजिस्टेंस होता है। और मिनिमम हमेशा किसके केस में होता है, वो पैरेलल के केस में होगा, ये आपको याद रखना होगा। Maximum resistance can be obtained by series combination. अगर हमको हाईएस्ट प्रतिरोध चाहिए तो वो किस में मिलेगा, हमें सीरीज कॉम्बिनेशन में मिलेगा। और अगर हमको मिनिमम रेजिस्टेंस चाहिए तो वो हमें किस में मिलता है, वो हमें पैरेलल कॉम्बिनेशन में मिलता है। अब देखिए क्वेश्चन क्या था, which combination of two ohm resistor और चार ओम का रजिस्टर है offer the least resistance to the current in the circuit. प्रतिरोधक दो ओम का है, चार ओम का है, प्रतिरोधक का मात्रा क्या होता है, ओम होता है, ठीक है।
कौन सा संयोजन सर्किट में धारा के लिए सबसे कम प्रतिरोध प्रदान करता है? तो मिनिमम रेजिस्टेंस जो है वो कौन प्रदान करेगा? हमेशा याद रखना वो पैरेलल कॉम्बिनेशन में होगा, तो सीरीज में तो वो नहीं हो सकता, तो ये दो ऑप्शन तो हो गए बाहर। पैरेलल में होगा, पैरेलल में होगा और नेट रेजिस्टेंस कितना होगा ये हमसे पूछ रहा है। तो देखिए पैरेलल कॉम्बिनेशन में आपको बताया था रेजिस्टेंस क्या होता है, इस फॉर्म में क्या होता है, जुड़ जाते हैं, one upon R one plus R two. अब देखिए सीरीज कॉम्बिनेशन में तो सीधा रेजिस्टेंस आपका निकल कर आ जाता है छः ओम, क्योंकि R one plus R two करते, चार प्लस दो करते तो छः ओम आपका रेजिस्टेंस आ जाता निकल कर किसमें, सीरीज में। लेकिन पैरेलल में बात कर रहा है तो one upon two plus one upon four हम यहाँ पर करेंगे और उससे हम इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस जो नेट रेजिस्टेंस है वो हम निकालेंगे, one upon two plus one upon four, क्योंकि अभी हमारे बी और डी ऑप्शन में कंफ्यूजन हो रहा है। एलसीएम लेंगे तो चार आएगा, ऊपर टू हो जाएगा, यहाँ वन हो जाएगा, तो ये हो गया आपका थ्री अपॉन फोर। ठीक है, अब क्योंकि ये वैल्यू किसकी आई, वन अपॉन आर की, लेकिन हमें वैल्यू किसकी चाहिए, रेजिस्टेंस की। वन अपॉन आर की वैल्यू नहीं चाहिए तो हम इसको रेसिप्रोकल करेंगे। बहुत बच्चे बहुत बार गड़बड़ यही कर देते हैं, वो वन अपॉन आर की वैल्यू बता देते हैं जो कि थ्री बाय फोर आ गई, लेकिन हमें वन अपॉन आर की वैल्यू नहीं बतानी, हमें तो खाली आर की वैल्यू बतानी है। तो हम इसको रेसिप्रोकल करेंगे तो ये आर अपॉन वन हो जाएगा, मतलब आर की वैल्यू हो जाएगी, मतलब फोर अपॉन थ्री। अब इसको हम निकालेंगे पॉइंट में तो कितना हो जाएगा, वन पॉइंट कुछ, ये आ गया आपका वन पॉइंट समथिंग रहेगा। देखिए क्योंकि यहाँ पर फोर वन पॉइंट हो गया, फिर आपका थ्री वन या थ्री हो जाएगा, फिर वन बचा, फिर टेन हो जाएगा, मतलब नाइन हो जाएगा, one point three three something जो है वो हमारा आंसर यहाँ पर बैठेगा। तो ये दो ओम वाला तो हट जाएगा, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा option number D. Parallel combination में आपका मिनिमम रेजिस्टेंस मिलेगा और वो कितना हो जाएगा, one point three three something जो है वो आपका रेजिस्टेंस होगा, नेट रेजिस्टेंस। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पर सही होगा। 2024 में क्या क्वेश्चन पूछा था कि मैक्सिमम और मिनिमम जो है उनका अंतर बताना था। अब जैसे मैक्सिमम यहाँ पर कितना हो जाएगा, छः ओम का हो जाएगा। मिनिमम अभी आपने देखा था कितना निकल कर आया था, फोर अपॉन थ्री। तो इन दोनों को माइनस करके दोनों का डिफरेंस हमसे पूछा गया था। तो डिफरेंस पूछेगा तो दोनों मैक्सिमम निकाल दिया। मैक्सिमम किस में मिलता है, सीरीज कॉम्बिनेशन में। मिनिमम किसमें मिलता है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में। दोनों को निकाल लिया। क्वेश्चन में क्या पूछा था 2024 में, दोनों का अंतर पूछा था, तो दोनों को माइनस कर देंगे। यहाँ पर ऐसे नहीं पूछा, यहाँ पर तो सिर्फ आपसे क्या पूछता है, लीस्ट रेजिस्टेंस किसमें हो सकता है, न्यूनतम किसमें होता है, तो वो पैरेलल कॉम्बिनेशन में होगा और कितना होगा वो भी हमने निकाल लिया। तो ऑप्शन नंबर डी जो है वो मेरा यहाँ पर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन देखते हैं जो आपके बनते हैं चार्ज वाले से, ठीक है, जो पॉजिटिव चार्ज आता है, निगेटिव चार्ज आता है, तीन मेथड होते हैं, फ्रिक्शन, कंडक्शन, इंडक्शन, नोट्स में पूरा दे रखा है, उसको आप अच्छे से देखेंगे। X is charged by Y, it is found that X obtained charge opposite to that of Y. The charging process could Should have been क्या हो सकती है, could have been क्या हो सकती हैं। वाई द्वारा एक्स को आवेशित किया जाता है और यह पाया जाता है एक्स जो आवेश प्राप्त करता है वह वाई का विपरीत होता है, तो आवेश का प्रक्रम क्या हो सकता है। तो हम पढ़ते हैं फ्रिक्शन और इंडक्शन होता है, घर्षण और प्रेरण जो होता है, इन दोनों मेथड में जो चार्ज आते हैं वो अपोजिट चार्ज आते हैं। फ्रिक्शन, घर्षण क्या होता है, जब हम दो ऑब्जेक्ट को रब करते हैं, जैसे यहाँ पर ये, ये दोनों एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट हैं, एज it is पूछे जाते हैं बार बार कि जब पॉलिथीन ट्यूब को रब करा जाता है वुलन क्लोथ से, तो क्योंकि दोनों को एक दूसरे से रब करा जा रहा है तो दोनों पर इक्वल और अपोजिट चार्ज आ जाते हैं। और जब इक्वल और अपोजिट चार्ज दो बॉडी को रब करने से आते हैं तो पहली बात तो वो मेथड कौन सा होता है, वो घर्षण होता है, फ्रिक्शन होता है। इक्वल और अपोजिट चार्ज आ जाते हैं। तो क्वेश्चन कभी-कभी आपसे ये भी पूछ लेगा उन पर कौन-कौन से चार्ज आते हैं। NCERT में सिर्फ इन दोनों की बात हुई है तो इन दोनों से ही आपसे पूछेगा। तो जो पॉलिथीन ट्यूब होती है उस पर निगेटिव चार्ज आ जाता है और जो क्लोथ होता है उस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। ये बात आप याद रखेंगे, अभी के लिए आप इतना ही याद रखें, ठीक है। जब पॉलिथीन ट्यूब को रब करा गया वूलन के कपड़े से तो पॉलिथीन ट्यूब पर निगेटिव चार्ज आ जाता है और कपड़े पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। और ये कौन सा मेथड होता है, ये आपका फ्रिक्शन होता है, घर्षण होता है, जब हम दो बॉडी को एक दूसरे से क्या करते हैं, रब करते हैं, रगड़ते हैं। सेम ऐसी एक और एग्जाम्पल दिया है, जब ग्लास को रब करा गया सिल्क से, the silk become positive charge, the glass become positive charge and the silk become negatively charge. पहली बात तो आपको ये याद रखना होगा, इंपॉर्टेंट है, जब ग्लास को सिल्क से रब करते हैं तो ग्लास पर पॉजिटिव चार्ज आता है और सिल्क पर नेगेटिव चार्ज आता है। ये बात आपको याद रखनी होगी। और ये कौन सा मेथड होता है, फ्रिक्शन होता है। एक ऐसे ही इंडक्शन मेथड होता है, उससे रिलेट करता हुआ क्वेश्चन 2024 में बना था। इंडक्शन में क्या होता है, प्रेरण में क्या होता है, एक ऑब्जेक्ट है जिस पर चार्ज है माइनस चार्ज सपोज, और एक दूसरा ऑब्जेक्ट है जो कि न्यूट्रल है, ठीक है। तो उसमें क्या होता है इंडक्शन मेथड में, अब हम ये जो चार्ज मटेरियल है इसको हम इसके पास ले जाते हैं और बिना टच कराए ही इस दूसरे मटेरियल पर जो है उससे रिलेट करता हुआ अपोजिट चार्ज जो है वो आ जाता है बिना टच करे। ये कौन सा मेथड होता है, इंडक्शन मेथड होता है कि बिना टच करे जो अनचार्ज न्यूट्रल ऑब्जेक्ट है उस पर उससे दूसरा अपोजिट चार्ज आ जाता है, तो वो इंडक्शन मेथड होता है। इसी से रिलेट करता हुआ 2024 में क्वेश्चन बना था कि उसमें जो प्लेट है उसकी जो लीव्स है उस पर क्या चार्ज आ जाएगा, क्योंकि ये निगेटिव चार्ज है। अब जब जैसे ही हम इसको इसके पास लाए, इसके ऊपर वाले हिस्से में पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। अब ऊपर वाले हिस्से में पॉजिटिव आएगा तो नीचे वाला सारा हिस्सा निगेटिव हो जाएगा, और निगेटिव चार्ज होने से उसकी जो पत्तियां हो जाएंगी वो दूर चली जाएंगी, क्योंकि आपको पता है जो सेम चार्ज होते हैं वो क्या करते हैं, रिपेल करते हैं, एक दूसरे से दूर जाते हैं। तो इस तरह का कॉन्सेप्ट यहाँ पर होता है।
फ्रिक्शन और इंडक्शन आपने समझा। एक तीसरा मेथड होता है कंडक्शन। कंडक्शन में क्या होता है, हम क्या करते हैं, यहाँ पर ऑब्जेक्ट को जो दूसरा अनचार्ज ऑब्जेक्ट है उससे सीधा क्या करते हैं, टच करा देते हैं। और टच कराने से क्या होता है, जैसे ये पॉजिटिव चार्ज था तो इसके पॉजिटिव चार्ज क्या है, इसमें ट्रांसफर हो जाते हैं। तो वो आपका क्या होता है, वो कंडक्शन होता है कि जब टच कराने पर सेम चार्ज आ जाते हैं। अगर आपसे ऐसा पूछ लिया जाए कि ऑब्जेक्ट एस था, उसको वाई के पास ले गए, वाई से टच कराया और उन दोनों पर सेम चार्ज आ गए, तो बताइए कौन सा मेथड है, तो वहाँ पर होता है कंडक्शन चालन मेथड। तीनों मेथड आपके नोट्स में अच्छे से लिखे हुए हैं, उनको पढ़ लीजिएगा ज़रूर। दो अनचार्ज बॉडी हैं, उनको एक दूसरे से रब करा गया, दोनों पर क्या आएगा, सिंपल सा फ्रिक्शन वाला मेथड है, दोनों पर इक्वल और अपोजिट चार्ज आ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड जो है वो मेरा यहाँ पर सही हो जाएगा। फिफ्टींथ क्वेश्चन और आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। Which one of the following options correctly arrange lightning device in order of increasing energy efficiency. निम्न में से कौन सा विकल्प प्रकाश के यंत्रों को ऊर्जा क्षमता के सही वृद्धि क्रम में दर्शाता है? इंक्रीजिंग ऑर्डर मतलब जो एनर्जी इफिशिएंट सबसे ज़्यादा होंगे वो सबसे बाद में आएंगे, जो सबसे कम होगा वो सबसे पहले आ जाएगा। देखिए तापदीप्त बल्ब जो आपके पीले वाले बल्ब होते हैं ये सबसे कम एनर्जी इफिशिएंट होते हैं, पहले बहुत यूज़ होते थे, अब इनको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करा जाता। उसके बाद ट्यूबलाइट आ जाती हैं, फिर उसके बाद क्या आई थी, सी एफ एल आई थी, और आजकल क्या चलते हैं, एल ई डी बल्ब चलते हैं, और ये सबसे ज़्यादा एनर्जी इफिशिएंट होती हैं। तो इनका क्रम पूछा था असेंडिंग ऑर्डर में, इंक्रीजिंग में, तो सबसे कम हो जाएगा ये, उससे ज़्यादा ये, उससे ज़्यादा ये, और सबसे ज़्यादा एनर्जी इफिशिएंट जो होते हैं वो आपके एलईडी बल्ब होते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर मेरा यहाँ पर सही हो जाएगा। इस तरह से हमने ये सारे क्वेश्चन देखे, बहुत सारे कॉन्सेप्ट मैंने आपके यहाँ पर क्लियर करे होंगे। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल से बने रहें।